तो छत्तीसगढ़ में इक्यावन सीटें, बहुमत के आंकड़े से छह सीटें आगे। ये समझ लीजिए छत्तीसगढ़ में भी बनती हुई नजर आ रही है बीजेपी। और अगर देखा जाए तो राजस्थान में जिस तरह से मैंने कहा था कि सिंधिया जी का बहुत बड़ा रोल होगा, सिंधिया जी की 20 सीटें जो वो लेके आए थे बीजेपी में, वो कहीं ना कहीं पर आप उसका इफेक्ट नजर आ रहा है। 20 सीटें, अगर उनकी 20 सीटें अगर नहीं होती तो बहुमत के सरकार, बहुमत नहीं बनता। वहीं उनकी 20 सीटें आपको चंबल से साफ साफ असर आपको देखा जा रहा है कि जहां कांग्रेस पहले 26 पे आ गई थी, आज वहां पर 20-19 सीटें, जो भी 19-20 सीटें वो कहीं ना कहीं बीजेपी की झोली में आते हुए। तो सिंधिया ने प्रूफ कर दिया, जिस तरह से उन्होंने वादा किया था प्रधानमंत्री से कि मैं चंबल में एक फेरबदल करके दिखाऊंगा, जितने विधायक मैं लेके आया था इतने विधायकों की सीट मैं आपको कंफर्म देता हूं। तो सिंधिया जी ने अपना रोल बहुत बढ़िया से अदा करा और जहां तक कि उनकी पोजीशन और स्ट्रांग नजर होती हुई नजर आएगी। अब राजस्थान में जिस तरह से देखें 113 पे बीजेपी आगे चल रही है और कांग्रेस सड़सठ सीटों पर। अब आप देख सकते हैं कि बीजेपी जिस तरह से जिस तरह से 40 सीटों का फासला, जहां पहले 40 सीटें कम थी वहां पर बढ़त बनाई है और मुझे लगता नहीं है कि ये बढ़त कहीं पे कम नजर आएगी। 114, अगर यहां पर वसुंधरा राजे की बात करें, वसुंधरा राजे के खेमे को 12 सीटें दी गई थी, 12 सीटों पर उनके जो विधायक थे उनकी पोजीशन अभी देखने, देखनी होगी हमें कि किस तरह से उनकी पोजीशन है। पर फिर भी जिस तरह से वहां पर हमेशा देखा जाता है, पांच सरकार, पांच साल गहलोत सरकार, पांच साल वसुंधरा राजे, और वसुंधरा राजे को इस बारी कहीं ना कहीं बीजेपी ने थोड़ा सा उन्होंने उनको इंपॉर्टेंस कम दी थी, सीटें कम दी थी, शायद उनके मन में भी डर था कि ये खेल हो सकता है, उस प्रकार से खेल के पार होते हुए बीजेपी ने बहुत बढ़िया अपनी रणनीति न, बोला जाता है ना कि पूरे पांच साल बीजेपी चुनाव लड़ती है, वाकई यहां देखा गया है कि एक एक उनका एक एक प्लेयर उनका बहुत बढ़िया, चाहे वो किसी शीर्ष पे बैठा हुआ केंद्र मंत्री रहा हो, उन्होंने कहा जाइए विधायक का चुनाव लड़िए, विधायक का चुनाव लड़ते तो आपके बारे में आगे सोचा जाएगा। इस तरह से बीजेपी ने अपना खेल खेला। वो जानती है कि कैसे खेल को जीता जा सकता है, वो जानती है कि कौन से नंबर पे किसको प्ले कराना है। यहां पर उन्होंने पांच पांच केंद्रीय मंत्री उतारे थे और आज उन्होंने अपना जादू दिखा दिया। तो मैं फिर कहूंगा कि जगत गुरु का जादू चला और मध्यप्रदेश में जादूगर का खेल खत्म। तो खेल खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। किसी तरह मध्यप्रदेश में बहुत पीछे जा रही है कांग्रेस। कांग्रेस 43 सीटों पे हारती हुई नजर आ रही है और 71 सीटों पे अभी बनी हुई है। तो एक सौ चौवन सीटें मध्यप्रदेश में जिस तरह से आंकड़े दिखाए गए थे, एक्सेस ने आंकड़े दिखाए थे कि 160 के आसपास, 165 के आसपास बीजेपी जा सकती है, कहीं ना कहीं वो सत्य होते हुए नजर आ रहा है। इसी प्रकार से बीजेपी 117, एक और बढ़ गया है, 117 पे चली गई है राजस्थान पे, और छत्तीसगढ़ में खेला हो गया है, खेला हो गया है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में बहुमत के पार है, जहां 46 बहुमत के लिए चाहिए था, 49 पे बीजेपी है, वहां पर तो एग्जिट पोल, ओपिनियन पोल सब फेल होते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये रहा छत्तीसगढ़ का मतलब, आप ये लगाइए तीनों तरफ भगवा आपको दिखाई देगा, तीनों तरफ आपको भगवा के आपको थोड़ा सा तेलंगाना की तरफ अगर हम रुख करें, आठ सीटों पे जरूर आगे है। एक सीट थी तेलंगाना में बीजेपी के पास, आठ सीटें प्लस हैं, तो हताश ना हो बीजेपी वाले, वहां भी उन्होंने अच्छा करा है। और अगर इसका इफेक्ट अगर आप पूरा आप देखेंगे तो इसका इफेक्ट आपको लोकसभा में बहुत अच्छा नजर आएगा। जिस तरह से आपके छत्तीसगढ़ में आपके सत्रह सीटें हैं और राजस्थान में थर्टी नाइन है और मध्यप्रदेश में सैंतीस सीटें हैं। सैंतीस या थर्टी नाइन, काजल जरा मुझे बताएं फटाफट, थर्टी नाइन सैंतीस कितने हैं लोकसभा में? लोकसभा में वहां पर यह बहुत बड़ा इंपैक्ट नजर आएगा। ये तीन राज्य, तीन राज्य तय करेंगे, तीन राज्य तय करेंगे कितनी सीटें हो सकती हैं और लोकसभा के लिए। मतलब ये समझ लिए अगला प्रधानमंत्री भी यहां से निश्चित होते हुए नजर आएंगे। प्रधानमंत्री मोदी पे नज, जो था पहले से भरोसा, वो अटकलें लग रही थी क्या होगा लोकसभा में, किस तरह से होगा, वो साफ नजर आ रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी की गारंटी, प्रधानमंत्री मोदी के वादे, उनकी योजनाएं, महिलाओं के प्रति उनका जो आ, समर्पण दिखा, महिलाओं ने अपने बहुत जल्दी से महिलाएं बदलती नहीं है ऐसा देखा जा रहा है चुनाव में। उन्होंने सिलेंडर के दाम कम करे, महिलाओं को आरक्षण दिया, महिलाओं ने ये भरोसा और प्रधानमंत्री को भी दिया कि आपने जो हमारे लिए किया हम आपको गिफ्ट बैक करते हैं, आपको रिटर्न गिफ्ट में तीन प्रदेश देते हैं। तो ये कहीं ना कहीं महिलाओं का रोल बहुत बड़ा रहा। जैसे मैं कह, कहता रहा हूं कि सी वोटर का वोट जो है बड़ा छुपा हुआ होता है और उन्होंने ये दिखा दिया। जिस तरह से सुबह आठ बजे से आप देख रहे थे कि रुझान सारे की तरफ बीजेपी की तरफ जा रहा था। छत्तीसगढ़ में एक बार का रुझान कहीं ना कहीं कांग्रेस की तरफ गया था, पर वो भी अब पैंतीस पे पहुंच गया है। बीजेपी छत्तीसगढ़ में भी आगे। छत्तीसगढ़ में लड्डू बंट चुके थे, अब लड्डू वापस नहीं आ सकते, वो लोग खा चुके हैं। अब अब आप समझ सकते हैं कि छत्तीसगढ़ में बिल्कुल उल्टा हो गया। सुबह वहां लड्डू बटे कांग्रेस की तरफ से, अब वहां पर बीजेपी आगे। तो लड्डू की दुकान तो खूब अच्छे से चल पड़ी है। तो इसी प्रकार से आप हमारे साथ बने रहें News World India के साथ। हम आपको बार बार अपडेट करते रहेंगे राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्यप्रदेश, तेलंगाना को लेकर। आप बने रहे News World India के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।